चलो ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, है ना। आज हम पढ़ने जा रहे हैं फ्लावर्स के बारे में। फ्लावर्स का कंप्लीट स्ट्रक्चर हम पढ़ेंगे आज, और आप इस लेक्चर को ध्यान से देखना क्योंकि पूरा Flowering प्लांट का रिप्रोडक्शन पढ़ना है आपको, तो फ्लावर्स के बारे में मस्ट है आपको जानना, ठीक है। तो पूरा लेक्चर आज का ज़रूर देखना, तभी आगे के लेक्चर्स आपको समझ में आएंगे, ठीक है। चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। पहले मैं एक डायग्राम बनाऊंगी। मैं ये पहले भी बना सकती थी, पर मैं अभी आपके सामने बना रही हूँ ताकि आप भी इसे बनाना सीखो, ठीक है। आपके बोर्ड एग्जाम्स में फूल का डायग्राम भी पूछता है, फ्लावर्स का डायग्राम और उसके पार्ट्स, उसको लेबल करना, ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं, तो मैं इसीलिए आपके सामने ही बना रही हूँ उसे, ठीक है। तो चलो मेरे साथ पहले बनाना शुरू करो। देखो, पहले सेंटर में आप कुछ इस तरह से बनाओगे, ठीक है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है हमें, उसके बाद एक कलर लेना है और किसी कलर्ड पार्ट से, अच्छा एक मिनट, उसके बाद आप ये बना सकते हो, ठीक है। आप चाहे जितना मर्जी बना सकते हो, मैं यहाँ पे दो, दो बना रही हूँ, ओके। अच्छा, उसके बाद आप कुछ इस तरह के स्ट्रक्चर बना सकते हो, ओके। कहोगे मैम ये कौन सा फ्लावर है, बायोलॉजी का फ्लावर है, ठीक है। चलो देखो, ठीक है, ये आपका सिंपल तरह से फ्लावर बन गया। आपके एग्जाम में अगर पूछा जाएगा फ्लावर का डायग्राम तो आप इसी तरह से बना के आओगे, ओके। इसको बनाना सीख लो, बहुत ही सिंपल तरह से मैंने आपको बनाना बता दिया। इसी तरह से आप फ्लावर बना के आओगे, ओके। हाँ, आपको कलर का ऑप्शन नहीं मिलता है वहां पे, तो आप अपने हिसाब से उसको you know अलग अलग पैटर्न पे बना सकते हो एक ही पेन से, ओके। ब्लैक और ब्लू आप इस्तेमाल करके बना सकते हो। चलो ठीक है, अब इसके पार्ट समझते हैं। ये सिंपली इसका डायग्राम हो गया, अब इसके पार्ट समझते हैं। मैंने हर एक पार्ट को अलग अलग कलर दिया है, ताकि क्योंकि हर एक पार्ट आपके अलग अलग हैं, इसीलिए मैंने अलग अलग कलर दिया है। अच्छा, एक और चीज़ मुझे थोड़ा सा और अलग करना था, इसको मैं लाइट ग्रीन से कर दे रही हूँ, ठीक है। लाइट ग्रीन कलर से मैं कलर कर दे रही हूँ इसे, एक मिनट। चलो ठीक है, सुंदर हो गया। चलो देखो, देखो ये पार्ट अलग है, इसलिए मैंने लाइट ग्रीन से कलर किया। देखो, सबसे पहले सबसे पहले जो सबसे बाहरी भाग होता है ना फ्लावर का, सबसे बाहरी, ये जो ग्रीन कलर का आपको दिख रहा है, इस एक को, एक को, इसमें आपको चार दिख रहे हैं ना, कई हो सकते हैं, इसमें मैंने आपको चार दिखाए, एक दो तीन चार। इस एक को कहते हैं sepal. क्या कहते हैं हम इसको? कहते हैं sepal, यानी कि बाह्य दल, बाह्य दल, ठीक है। बाह्य दल मतलब ये देखो चार दल आपको दिखाई देते हैं फ्लावर्स में। कितने दल दिखाई देते हैं? चार दल। दल मतलब कि जैसे देखो अगर मैं इस पेन को लूं, इसके एक फेरा बनाऊं, फिर दूसरा फेरा बनाऊं, फिर तीसरा फेरा बनाऊं बनाऊं तो मैं कहूंगी तीन दल हैं इसमें, ठीक है। इसी तरह फ्लावर में क्या होते हैं? चार दल होते हैं, यानी कि चार वर्ल्ड होते हैं। इसको मैं दल को हम कहते हैं इंग्लिश में वर्ल्ड, ठीक है, वर्ल्ड। और बाह्य है यानी कि आउटर वर्ल्ड। सबसे बाहर का जो वर्ल्ड है वो है sepal. इसको आप हिंदी में sepal भी कह सकते हो, बाह्य दल कह सकते हो, ठीक है। इसकी एक को, ये जो एक आपको नजर आ रहा है, मैं इसको थोड़ा सा कलर करके बता दूं, इस एक को कहते हैं sepal. और इन सारे को मिला के क्या कहेंगे? इन सारे को मिला के हम कहेंगे calyx, calyx, ठीक है। हिंदी में भी इसे calyx ही कहते हैं, calyx, ठीक है। बात समझ में आ रही है? इस एक को कहते हैं sepal और सारे को मिला के कहते हैं calyx, ठीक है। calyx यहाँ पे मैं लिख दे रही हूँ। अच्छा, मैं आपके लिए बाद में ये चीज लिख दूंगी कि कलेक्शन को sepal calyx कहते हैं, अभी आप ऐसा समझ लो, ठीक है। कलेक्शन के कलेक्शन को इन कई सारे sepal को मिला के क्या कहते हैं? calyx कहते हैं, ठीक है। और ये सबसे बाहरी दल है, ये पहला दल, दल है आपका, ठीक है। ये क्या है? फर्स्ट है आपका, ये आपका फर्स्ट है। अच्छा, ये फर्स्ट है आपका, ठीक है। नेक्स्ट, इसके जस्ट अंदर आपको क्या दिख रहा है? ये वाला रेड कलर का, ठीक है। इसको हम एक को, इस एक को कहते हैं Petal, ठीक है, Petal, Petal, या हिंदी में कहूं तो पंखुड़ी। पंखुड़ी तो जानते हो फ्लावर्स की, है ना, जो कलर पार्ट होता है फ्लावर का वो पंखुड़ी कहलाता है, Petal कहलाता है। और इसके कलेक्शन को कई सारे Petal हो सकते हैं, एक जैसे रोज का फ्लावर ले लो, उसमें तो कई सारी पंखुड़ियां हैं ना, तो उन सारे पेटल्स, उन सारी पंखुड़ियों को मिला के क्या कहते हैं? उसे हम मिला के कहते हैं corolla, corolla, ठीक है। हिंदी में भी इसे corolla ही कहते हैं, corolla, ठीक है। सारे पेटल्स को मिला के क्या कहेंगे? corolla. ये दूसरा दल हो गया आपका, ये पहला दल था आउटर वर्ल्ड था, ये आपका सेकेंड वर्ल्ड हो गया, यानी कि दूसरा दल हो गया, ठीक है। उसके बाद आपको ये पर्पल कलर का दिख रहा होगा, है ना, ये जो पर्पल कलर का आपको दिख रहा है, इस पूरे को हम कहते हैं androecium. I am sorry, मुझे पहले sepal लिखना, stamen लिखना था, सॉरी, stamen कहते हैं, stamen, androecium, मुझे पहले लिख लेने दो इसे, androecium, ठीक है। अच्छा, stamen, इस एक को, एक को क्या कहेंगे? stamen कहेंगे, जिसको हिंदी में कहते हैं पुंकेसर, पुंकेसर, ठीक है, ठीक है। और इसके कई सारे stamen, यहाँ पे आपको चार दिख रहे हैं, एक दो तीन चार, कई सारे stamen को मिला के हम क्या कहेंगे, androecium, जिसे हिंदी में कहते हैं पुमंग, पुमंग, ठीक है। ये बातें आप याद रखना, एक को, इस एक को sepal, सारे को मिला करके calyx, एक को Petal, सारे को मिला करके corolla, एक को कहेंगे stamen और सारे को मिला करके कहेंगे androecium. आप साइड में लिखना, मुझसे थोड़ा सा ऊपर लिखा गया, कोई बात नहीं। तो ये आपका क्या है, ये आपका, आ, आपका तीसरा दल है, है ना, थर्ड वर्ल्ड है ये आपका। अच्छा, अब फोर्थ देखो, ये पूरा आपको दिख रहा है, ये ब्लैक कलर का पूरा, इस पूरे को हम कहते हैं, इस पूरे एक को, एक को कहेंगे हम carpel, ठीक है। चौथा, एक को हम कहेंगे carpel या इसी को pistil कहते हैं, pistil, ठीक है। अच्छा, एक को carpel या pistil कहते हैं, बात समझ में आ रही है, ठीक है। carpel या pistil कहेंगे, हिंदी में इसे कहते हैं स्त्री केसर, स्त्री केसर, ठीक है, स्त्री केसर कहते हैं। और मान लो इसमें तो एक ही carpel नजर आ रहा है आपको, कई सारे ऐसे फ्लावर होते हैं जिसमें एक से ज्यादा होता है, ठीक है, एक से ज्यादा carpel या pistil होते हैं। तो एक से ज्यादा जब होगा तो उसे क्या कहेंगे हम, gynoecium, gynoecium, जिसे हिंदी में आप कहते हैं जायांग, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो ये चार बातें आपको याद रखनी है, यही चारों बातें में आपका पूरा फ्लावर खत्म होता है। अगर ये चारों चीज आपको समझ में आ रही है, that's it. मैं आपको एक फ्लावर की मदद से अभी आपको समझा दे रही हूँ और इसके बारे में, ठीक है। देखो फिर से एक बार रिवाइज करा रही हूँ। जो एक है उसको कहेंगे sepal, और इसमें जो कलर आपका पार्ट दिख रहा है उसको Petal कहेंगे। ये क्या है, androecium है, और ये क्या है, carpel या pistil है। कई सारे carpel pistil हो तो उसको gynoecium कह देते हैं। ज़्यादातर फ्लावर्स में, ज़्यादातर फूलों में एक ही होता है, तो इन तीनों टर्म्स को हम साथ में इस्तेमाल कर लेते हैं। कभी carpel कह देते हैं, कभी pistil, कभी gynoecium, क्योंकि एक ही है, ठीक है, कि ज़्यादातर फ्लावर्स में एक ही होता है, तो इन तीनों टर्म्स को हम साथ में इस्तेमाल कर लेते हैं, चाहे जो चाहे जिसकी जगह। ओके, अच्छा, अब ये ये वाला पार्ट देख लेते हैं जो मैंने लाइट ग्रीन से दिखाया है। यहाँ पे आपको थोड़ा सा चौड़ा हुआ पार्ट दिख रहा है ना, इस चौड़े पार्ट को क्या कहते हैं, ये जो चौड़ा पार्ट है इस पार्ट को हम कहते हैं थैलेमस, थैलेमस, या इसी को कहते हैं रिसेप्टिकल, रिसेप्टेकल, जिसे हिंदी में हम कहते हैं पुष्पासन, पुष्पासन, ठीक है, पुष्प का आसन, यानी पूरा पुष्प इसी पे बैठा हुआ है, ठीक है। इसीलिए ये वर्ल्ड नहीं आता है, वर्ल्ड नहीं, क्योंकि फ्लावर आपका इतना ही है, इतने से ऊपर इतना पार्ट आपका फ्लावर है, ये तो उसकी डंठल है ना, तो डंठल का जो चौड़ा हुआ पार्ट है उसे हम कहते हैं थैलेमस या रिसेप्टिकल, जिसपे फूल बैठा हुआ है, पुष्प आसन कहते हैं उसे। और ये जो डंठल है उसकी, जिसके थ्रू वो प्लांट से अटैच है, प्लांट से जुड़ा हुआ है, उस डंठल को हम कहते हैं पेडिसल, पेडिसेल कहते हैं, ठीक है। हिंदी में अगर कहूं तो इसे हिंदी में कहते हैं पुष्पावृंत, पुष्पावृंत, ठीक है। पेडिसल वह भाग है जिसके थ्रू ये फ्लावर किससे जुड़ा है, प्लांट से जुड़ा हुआ है, ठीक है। अच्छा, एक और बात आपको यहाँ याद रखनी है। देखो ये जो androecium है ना वो मेल पार्ट है, मेल को इस सिंबल से दिखाते हैं, मैं यहाँ पे आपके लिए लिख दे रही हूँ। इसका मतलब होता है मेल, यानी कि पुरुष, पुरुष का भाग है, ठीक है, ओके। और ये जो carpel है, carpel क्या है, फीमेल, फीमेल को इस तरह से दिखाया जाता है, तो मैं यहाँ पे आपके लिए लिख दे रही हूँ। इसका मतलब होता है फीमेल, फीमेल, फीमेल मतलब स्त्री भाग, ठीक है, स्त्री का भाग है वो। बात समझ में आया? तो एक ही फ्लावर में हो सकता है androecium भी हो और आपका gynoecium भी हो, यानी पुरुष का भाग भी हो, स्त्री का भाग भी हो, ये दोनों जरूरी है SEXUAL REPRODUCTION करवाने के लिए, ठीक है। तो ये पांचों चारों पार्ट आप अच्छे से याद रखोगे और इसका जो ये बेस है ये चीज़ आप अच्छे से याद रखोगे। इतनी बातें आपको फ्लावर में बहुत अच्छे से याद रखनी है, ठीक है। और ये जरूर अच्छे से लिख लेना कि sepal के कलेक्शन को ही क्या कहते हैं, calyx कहते हैं। Petal के कलेक्शन को कहते हैं corolla, एंड stamen के कलेक्शन को कहते हैं androecium, और carpel या pistil के कलेक्शन को कहते हैं gynoecium. इतनी बातें आपको पता होनी चाहिए। एक फ्लावर के एग्जाम्पल से मैं आपको समझा देती हूँ, है ना। चलो देखते हैं, एक फूल का एग्जाम्पल लेती हूँ। मैं आपके लिए फ्लावर ले आई हूँ। ये फ्लावर <laughs> मेरे पास यही मिला मुझे, है ना। इस समय तो आपको वो नहीं मिल रहे ना, गुड़हल का फ्लावर नहीं मिल रहा, हिबिस्कस फ्लावर नहीं मिल रहा, ठीक है। तो मैं यही आपके लिए ले आई हूँ। चलो देखो, इसकी ये जो डंठल आपको दिख रही है वो डंठल क्या है, वो डंठल है पेडिसल, ठीक है। ये जो डंठल आपको दिख रही है वो क्या है, पेडिसल है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये वाला भाग जो आपको दिख रहा है, ये हरा वाला भाग जो आपको दिख रहा है, ये वाला, ठीक है, ये वाला भाग, ये वाला भाग क्या है, ये वाला भाग है आपका sepal यानी बाह्य दल, और पूरे को मिलाकर के calyx. देखो इसमें कई सारे हैं, एक दो तीन चार पांच, कई सारे हैं, ठीक है। तो इसे आप क्या कहोगे, इसे आप कहोगे calyx. इसके बाद आपको ये जितना भी पीले कलर का दिख रहा है, पूरा पूरा पीले कलर वाला क्या है आपका, corolla है। और अगर एक को निकाल के बताऊं, देखो मैंने एक निकाल दिया, ये एक क्या है आपका, एक को अगर मैं कहूं तो एक एक पंखुड़ी है, यानी कि एक Petal है, और सारे को मिला के मैं क्या कहूंगी, corolla कहूंगी, ठीक है। अब इसमें androecium gynoecium तो दिखना बहुत मुश्किल है, पर फिर भी मैं आपको कोशिश करती हूँ दिखाने की। आ, इसमें बहुत छोटे छोटे हैं, पता नहीं आपको दिख रहा होगा कि नहीं दिख रहा होगा। क्या ये आपको दिख रहा है, ये छोटा सा पार्ट?
ये वाला छोटा सा पार्ट, हाँ शायद दिख रहा है, देखो ये छोटा सा पार्ट इसका androecium gynoecium है। मैं दूसरे फ्लावर की हेल्प से समझाती हूँ इसको। अभी आप इसमें androecium gynoecium को छोड़ो, बाकी सारे पार्ट समझ लो, ठीक है। तो देखो अगर मैं इस फ्लावर को तोड़ दूं, अगर मैं इन सबको अलग कर दूं, इन सारे पेटल्स को मैं अलग कर दूं, ठीक है, तो यहाँ पे आपको पूरा एक चौड़ा सा भाग दिख जाएगा। देखो इसमें एक आपको चौड़ा सा भाग दिख रहा है ना, ये चौड़ा सा भाग जो है वही आपका क्या है, वही आपका थैलेमस है, ये जो पूरा चौड़ा भाग दिख रहा है आपको, ठीक है। तो अब तो ये फूल बेकार हो गया, दूसरा उठाते हैं और बाकी सारी चीजें समझते हैं। चलो देखो आपको क्या क्या बातें समझ में आ गई। थैलेमस समझ में आ गया, चौड़ा हुआ पार्ट, आपको पेडिसल समझ में आ गया, sepal समझ में आ गया, Petal समझ में आ गया। बचा हमारा androecium और carpel, इस चीज को समझते हैं। तो मेरे पास एक छोटा सा फ्लावर है, उससे समझते हैं। देखो इसमें, देखो इसके बीच में आपको बहुत सारी चीजें नजर आ रही हैं, है ना, इसके बीच में आपको बहुत सारी चीजें नजर आ रही हैं। देखो इसमें आपको छोटे छोटे से जो ऐसे बाहर नजर आ रहे हैं ना, वो साइड साइड की तरफ, ये थोड़े से अलग है बीच वाले से। देखो बीच में थोड़ा सा अलग है और साइड में थोड़ा थोड़ा अलग है। ये जो साइड साइड में आपको नजर आ रहा है, अगर मैं इसको हटा दूं ताकि आपको अच्छे से नजर आए, एक मिनट। देखो ये जो आपको दिख रहा है ये तो calyx है, है ना, उसको भी हटा देते हैं, एक मिनट। क्या करें इस मौसम में तो गुड़हल के फूल मिल ही नहीं रहे, है ना, मेरे पास तो नहीं है। चलो छोड़ो। देखो यहाँ पे इसमें जो आपको साइड साइड में ये सारी चीजें दिख रही हैं, ये सब जो साइड साइड में दिख रहा है ये क्या है, ये आपका androecium है, ठीक है, stamen है। और जो आपको बीचों बीच दिख रहा है, इसमें देखो कई सारे बीच में अलग से स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, वो जो बीचों बीच आपको दिख रहा है ना, वो बीचों बीच वाला क्या है आपका carpel है या स्त्री केसर आप उसे कहोगे, ठीक है। तो वो आपका क्या है, carpel या स्त्री केसर। एक और फूल है मेरा, मेरे पास, मैं उसकी मदद से आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। देखो अब कहोगे ये कौन सा फूल है, ये आपने एलोवेरा का नाम सुना होगा, वो उसका फ्लावर है, ठीक है। मैं एक फ्लावर इसका तोड़ती हूँ, ये कलेक्शन ऑफ फ्लावर है, कई सारे फूल हैं। मैं इसका अगर एक फूल देखो, ये जिससे टहनी से अटैच है ना उसी को हम पेडिसल कहते हैं ना, ये पुष्पावृंत जिससे अटैच है ये वाला। अब मैं इसी को तोड़ रही हूँ, देखो देखो आपको है ना, ये देखो ये बीच वाला एक नजर, एक मिनट, ये बीच वाला एक नजर आ रहा होगा, ये थोड़ा सा अलग है और बाकी ये चारों उसके किनारे किनारे, एक दो तीन चार, ये चारों अलग हैं और ये बीच वाला एक अलग है जिसके ऊपर साधारण सी चीजें हैं। अब इसको मैं जूम कैसे करके दिखाऊं, है ना, देखो चलो मैंने इसको थोड़ा जूम किया आपको समझाने के लिए। देखो इसका ये भाग आपको कुछ ब्राउन ब्राउन सा नजर आ रहा है ना, ब्राउन ब्राउन सा, वो जो मैंने यहाँ पे आपको गोल गोल बना के दिखाया है ना, वो यही ब्राउन वाला पार्ट है, यही भूरा वाला पार्ट है, ठीक है। और उसके बाद आपको ये कुछ धागे जैसा नजर आ रहा होगा, ये वाली चीज, ये वाली चीज, ये क्या है आपका, ये वाला धागा है, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात मैं अगर आपको दिखाऊं तो देखो इसमें एक ये है, ये जो थोड़ा सा अलग है सबसे, देखो इसमें थोड़ा सा ऊपर ऐसे ऐसे चौड़ा सा भाग है, वही चौड़ा सा भाग आपका ये वाला भाग है, ठीक है, यही चौड़ा सा भाग। और ये पूरा जो आपका लंबा सा धागा है वो क्या है, ये वाला धागा है, ठीक है। तो आपको इसमें चार नजर आ रहे हैं, आपको एक दो तीन चार, ये चार जो नजर आ रहे हैं वो आपके क्या है, एक दो तीन चार, जो मैंने पर्पल कलर से बनाया हुआ है। और जो आपको ये एक लंबा सा अलग सा नजर आ रहा है ये वाला, ये क्या है, ये आपका ये वाला पार्ट है, ठीक है। तो अब मैं जूम आउट कर रही हूँ फिर से, चलो ठीक है। तो मेरी कोशिश रही कि मैं आपको ये चीज़ें समझा पाऊँ, ठीक है। और इसको जब आप तोड़ के देखोगे, जब आप इसको तोड़ के देखोगे, ठीक है, तो जो ये वाला पार्ट था आपका, मैं साइड वाले, वाले सारे हटा दे रही हूँ। देखो अब जो आपको दिख रहा है ना, अब जो आपको दिख रहा है वो पूरा ये वाला भाग है, ठीक है। देखो ये आपको दिख रहा है, फिर नीचे फूला हुआ पार्ट दिख रहा है, ये है, ठीक है। और उसके नीचे जो आपको ये जो चौड़ा सा दिख रहा है ना, वो आपका क्या है, आपका थैलेमस है, ठीक है। तो इस तरह से कुछ फूल की संरचनाएं होती हैं। खैर बहुत हो गया फ्लावर वाली बात, अब इसको मैं अलग कर देती हूँ और बातें समझते हैं थोड़ा सा और। चलो ठीक है, आ जाओ। अब हमें क्या करना है, अब हमें androecium को थोड़ा अच्छे से समझना है और हमें gynoecium को थोड़ा अच्छे से समझना है, ठीक है। हमें इतना काम और करना है। तो आप ये चार पार्ट अच्छे से लिख लो कि च-, फ्लावर के चार वर्ल्ड होते हैं, चार दल होते हैं, पहला calyx, दूसरा corolla, फिर androecium, फिर आपका gynoecium, ठीक है। और ये थैलेमस और पेडिसल के बारे में लिख लेना कि थैलेमस क्या होता है, थैलेमस जिसपे फूल पूरा आश्रित है, और आपका पेडिसल यानी पुष्पावृंत वो होता है जिसके थ्रू आपका मेन प्लांट से ये फ्लावर अटैच है, जुड़ा हुआ है, ठीक है। अच्छा, थोड़ी सी और बातें हमें देखनी है। देखो अभी आपने कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर देखा था किसका, इस तरह का स्ट्रक्चर देखा था किसका, androecium का, ठीक है। मैं इसको ब्लैक कलर से अब बनाती हूँ ताकि आपको आगे समझ में आए। तो इसमें दो पार्ट आपको नजर आ रहे हैं, एक ये गोल सा नजर आ रहा है जिसको हम हिंदी में कहते हैं एंथर। इस गोल वाले को हम क्या कहते हैं, इसको हिंदी में हम कहते हैं एंथर, सॉरी इंग्लिश में कहते हैं एंथर, इसको हिंदी में कहते हैं पराग कोश, ठीक है, पराग कोश, ठीक है। और ये जो आपको धागे जैसा नजर आ रहा है इसको कहते हैं फिलामेंट, फिलामेंट, ठीक है, जिसे हिंदी में कहते हैं हम तंतु डंठल, ठीक है, तंतु डंठल। बात समझ में आई? ये हो गया आपका androecium. अगर मैं gynoecium की बात करूं, देखो अगर मैं यहाँ पे बनाऊं gynoecium, मैंने आपको ब्लैक कलर से ही बनाया था gynoecium, ठीक है, या pistil आपको कैपिलरी कुछ भी कह सकता है क्योंकि ज़्यादातर में एक ही होते हैं तो उसको डायरेक्ट हम कह देते हैं। इसका ये जो ऊपर का चौड़ा हुआ भाग है उसको क्या कहते हैं स्टिग्मा, स्टिग्मा जिसे हिंदी में कहते हैं वर्ती, वर्तिकाग्र, ठीक है। ये आपका कहलाता है स्टाइल, स्टाइल मतलब होता है वर्तिका, वर्तिका। और ये आपका कहलाता है ओवरी, ओवरी मतलब अंडाशय, अंडाशय, ठीक है। तो ये सारे भाग हैं आपके फ्लावर्स के। मेन इन्हीं पार्ट के बारे में हमें पढ़ना है क्योंकि ये, ये आपका मेल पार्ट है और ये आपका क्या है, फीमेल पार्ट है। तो मेन इन्हीं दोनों के बारे में हमें अब आगे पढ़ना है, ठीक है। कल के, कल के लेक्चर में मैं पूरा androecium के बारे में बताऊंगी, उसमें कैसे कैसे काम हो रहे हैं ये सब मैं आपको बताऊंगी, और उसके अगले लेक्चर में gynoecium के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो I hope आपको इतनी बातें समझ में आ गई हैं। androecium और gynoecium का भी डायग्राम एक बार इस तरह से बना लेना। androecium के आपके दो भाग हैं, एंथर और फिलामेंट। gynoecium के तीन भाग हैं आपके, स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी, ठीक है। तो I hope आपको इतनी बातें समझ में आई होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में हम एंथर के बारे में और फिलामेंट के बारे में, यानी पूरे androecium के बारे में बहुत अच्छी तरह से पढ़ेंगे, ठीक है। कल का हमारा टॉपिक यही रहेगा। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।